मेष राशि से बारहवें घर में देवगुरु बृहस्पति बैठे हैं और दसवें घर में शनिदेव बैठे हैं। इन दो ग्रहों का जिक्र इसलिए किया जा रहा है कि शनिदेव एक राशि में ढाई साल रहते हैं और देवगुरु बृहस्पति एक राशि में एक साल रहते हैं। तो इन दो ग्रहों का प्रभाव सबसे ज्यादा होता है। तो बृहस्पति देव बारहवें घर में बैठे हुए हैं मेष राशि से और शनिदेव मेष राशि से दसवें घर में बैठे हैं। आइए समझते हैं कैसा रहेगा 24 अक्टूबर 2022 से लेकर के अगली दिवाली तक का मेष राशि वालों का समय। देखिए, अक्टूबर 24 अक्टूबर के बाद से मेष राशि वालों की जो नेतृत्व क्षमता है वो धीरे-धीरे और बढ़ेगी और कहीं दूर से आपको अच्छी खबर मिलेगी। हर कार्य आपको धैर्य से करना होगा। दिसंबर 2022 से धन की स्थिति में सुधार होगा। मार्च 2023 से उन्नति के नए रास्ते मेष राशि वालों के लिए खुलेंगे। भाग्य का साथ आपको मिलेगा। करियर को आगे बढ़ाने के लिए प्रयास तेज करना होगा। जून 2023 से अगस्त 2024 के बीच में कारोबार में लाभ का योग रहेगा। आपका मान सम्मान और बढ़ेगा। अब बात करते हैं रिश्ते नाते की। इस दीपावली से अगली दीपावली तक रिश्तों की स्थिति में और बेहतरता आएगी, यानी बेहतर होते चले जाएंगे, सुधार होता चला जाएगा। अपनी वाणी का प्रयोग सोच समझकर करना होगा। परिवार में सुख और बढ़ेगा। सेहत की बात कर लेते हैं। 15 नवंबर 2022 से 10 जनवरी 2023 तक सेहत का विशेष ख्याल मेष राशि वालों को रखना होगा। मार्च 2023 से आगे सेहत की स्थिति बेहतर रहेगी। अपने खान-पान का ख्याल रखिएगा। उपाय, पूरे साल मेष राशि वाले क्या उपाय करें कि आपका पूरा साल बहुत अच्छा बीते और जो कष्ट है, परेशानियां हैं, वो सब दूर रहे। पूरे साल मेष राशि वाले हनुमान जी की पूजा करें और मंगलवार के दिन लाल मिठाई का भोग लगाकर प्रसाद बांटें। ये उपाय करिए, पूरे साल हनुमान जी के आशीर्वाद से आपको फायदा होता रहेगा।